Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel fashion design with Pradyut. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूँ M F teach full course details के बारे में, जिसमें आएगा एम एफ टीच कोर्स का ड्यूरेशन क्या है, फीस क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, किस तरह से Admission लेते हैं, इंडिया में टॉप कॉलेजेस कौन से है, सिलेबस क्या है, जॉब फैसिलिटीज़ क्या है, आगे जाकर क्या क्या स्कोप है, एवरीथिंग सब कुछ के बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। इसीलिए वीडियो को स्किप ना करके पूरा देखिए। और एक बात, आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो subscribe to my channel and press the bell icon, ताकि जब भी इस तरह के वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो ज़्यादा बात ना करके चलते हैं वीडियो की तरफ।
एम एफ टीच का फुल फॉर्म है masters of fashion technology.
M F teach एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल कोर्स है जिसका ड्यूरेशन होता है टू इयर्स के लिए। पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में एम एफ टीच बहुत ही एक पॉपुलर कोर्सेस है और M F teach course all the aspect of designing and technical machines work. M F teach में Admission लेने के लिए सबसे पहले तो कैंडिडेट्स को ग्रेजुएशन पास होना ज़रूरी है, because एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल कोर्स है। आफ्टर ग्रेजुएशन इस कोर्स को करते हैं लोग, इसीलिए इस कोर्स में Admission लेने के लिए आपका ग्रेजुएशन पास होना ज़रूरी है। और दूसरा है कैंडिडेट्स को बैचलर Degree कंप्लीट होना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल बी एफ टीच जैसे Degree, मतलब एम एफ टीच में अगर आप Admission लेना चाहते हो तो आपका Degree कंप्लीट होना ज़रूरी है, because after degree आप इस पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स में Admission ले सकते हो। बट सम कॉलेजेस में मार्क्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप ग्रेजुएशन के बाद एम एफ टीच में Admission लोगे तो उसीलिए आपके ग्रेजुएशन में जितना मार्क्स था उस मार्क्स के ऊपर डिपेंड करके आप एलिजिबल हो गए। जैसे कि कुछ कॉलेजेस में फिफ्टी परसेंट मार्क्स के ऊपर भी आपका Admission होता है।
एम एफ
टीच में Admission लेने के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए वो तो मैंने बता दिया। अब ज़रूरी है आप किस तरह से Admission ले सकते हो। Admission लेने के लिए एम एफ टीच कोर्स में जैसे कि सम पॉपुलर कॉलेजेस में अगर आप Admission लेना चाहते हो तो वहाँ के एंट्रेंस एग्जाम को आपको क्रैक करना होगा। और जैसे कि फॉर एग्जांपल निफ्ट, निफ्ट के बारे में एग्जांपल देता हूँ because NIFT में M S M F teach बहुत ही पॉपुलर कोर्सेस है और ज़्यादातर स्टूडेंट जो एम एफ टीच करना चाहते हैं वो सभी निफ्ट से ही करते हैं। इसीलिए निफ्ट में अगर आप Admission लेना चाहते हो तो वहाँ के एंट्रेंस एग्जाम आपको क्रैक करना पड़ेगा। और सम कॉलेजेस में आपका मेरिट बेसिक भी Admission होता है, सम कॉलेजेस में आपका डायरेक्ट Admission भी होता है, पर ज़्यादातर कॉलेजेस में एम एफ टीच जो है वहाँ पर आपको एग्ज़ाम देना ही पड़ता है। और एग्ज़ाम का क्राइटेरिया क्या है वो तो आप सभी जानते हो, जैसे कि कॉलेज वेबसाइट पर जाकर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, परंतु किसी ऑनलाइन कैफ़े जाकर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो इस तरह से एम एफ टीच में आप Admission ले सकते हो। अब बता दो एम एफ टीच कोर्स में कौन से सब्जेक्ट आप पढ़ोगे। वैसे तो बहुत सारे सब्जेक्ट है, एक मास्टर्स लेवल कोर्स है और इसमें काफ़ी सारे सब्जेक्ट है जो आपको सिखाया जाएगा। वैसे तो जो एम एफ टी स्टूडेंट्स है वो सभी Degree कर चुके हैं, Degree कर करके आए हैं एम एफ टीच में, और वो सारे स्टूडेंट्स Fashion Designing के बारे में बेसिक नॉलेज गेन कर चुके हैं। इसीलिए एम एफ टीच में आपको दूसरी तरीके से पढ़ाया जाता है, दूसरे लेवल में पढ़ाया जाता है। जैसे कि आपको इसमें बहुत कुछ सिखाया जाता है, principle of designing, introduce of fabric, उसके बारे में आपको सिखाया जाता है। और काफ़ी सारे सब्जेक्ट है जो आपको एम एफ टीच में सिखाया जाता है, बहुत ही डीपली सिखाया जाता है। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो, बहुत सारे सब्जेक्ट है। सो एम एफ टीच में आपको इन सभी सब्जेक्ट में आपको सिखाया जाएगा। अगर आप सोच रहे हो मुझे एम एफ टीच कोर्स करना है और करना है तो इंडिया का टॉप कॉलेजेस से करना है, तो आइए जान लेते हैं वो टॉप कॉलेजेस क्या क्या है।
NID Ahmedabad, NIFT Mumbai, NIFT Delhi और काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट है जहाँ से आप एम एफ कोर्स कर सकते हो। आप स्क्रीन पर देख सकते हो वो सभी कॉलेजेस के बारे में मैं शेयर कर रहा हूँ आप लोगों को। आफ्टर एम एफ कोर्स करने के बाद आपके सामने क्या क्या जॉब ऑप्शंस होगा। आफ्टर एम एफ कोर्स करने के बाद बहुत सारे जॉब ऑप्शंस आपके पास है। वैसे तो Fashion Designing फील्ड में जॉब रोल्स का कोई कमी नहीं है, बहुत सारे जॉब ऑप्शंस है, आपके मनपसंद जॉब आप कर सकते हो आपके नॉलेज बेसिक। जैसे कि आपके एम एफ कोर्स करने के बाद garment designer, designer technologist, consultant, manager, fashion illustrator, apparel production manager और मर्चेंडाइजर जैसे बहुत सारे जॉब रोल्स आपके लिए अवेलेबल है। और एम एफ कोर्स करने के बाद आपके Salary कितना हो सकते हैं, आप एनुअल तीन से छः लाख तक कमा सकते हो आफ्टर एम एफ कोर्स करने के बाद। तो आज के वीडियो में मैंने बता दिया एम एफ कोर्स के बारे में। अगर आपके दिमाग में कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, और अगर आप मुझे पर्सनली मुझसे बात करना चाहते हो तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हो। एम एफ कोर्स के बारे में आज के वीडियो में मैंने फुल डिटेल्स दे दिया, आप लोगों का जो डाउट था वो क्लियर हो गया।
I think.
तो गाइस फिर मिलते हैं अगले कोई फैशन रिलेटेड वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep smiling.